एलो नमस्कार किसान साथियो मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस युटीप चैनल में आपका स्फवागत है मेरे इस长 युटीप चैनल का नाम Indian Technical Farming है और आज मैं आपके लिए एक खेति से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ गवार की खेती किस तरिके से गरे जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यो कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल सकर पनाना क्यों जुरूरी है गवार की खेती के लिए कौन सा बीज़ का सुनाव करे कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमे है किस तरह में बीज़ का उपचार करना है और इसके लिए में बीज़ की मातरा की कितने जूट पड़ेगी इसकी खेती शित्ता ऐसे शित्तरों में की जाती है गवार के खेती के लिए जल परबंदन का होना बहुत जुरूरी है और इसमें केट परबंदन और रोक परबंदन भी बहुत जुरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसकी बजाए के समय कौन कौन से साथाने रखे जिसके कि 20 गाओं को अनुप अबावार्वर प्राफ दो जिसके कि एमें एक अच्छ इंकम प्राफ दो इस वीडियो को अन्त तक जुरूर देखे ताकि आपको खितिती से जुरूर इस भी जानकारी प्राफ दो अगर आप चैनल पर नई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तक कि इनने किसानों को जानकारी प्राप्त हो अगर आप और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चली ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं अर्थ सुसक्राइब आपकों में होती है यह गरम ओसम की फसल है जिसे बाज़रे के साथ मिला कर बोया जा सकता है इसे अरी सबजी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है कुछ जगों पर इसे एरेचारे के रूम में भी प्रियो करते है इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसान सलाना लाखोर उपए की कमाई कर सकते है इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान, हरियाना, उत्तर, पदेश, एंपिवा, माराष्टर के कुछ इस्सों में की जाती है माराष्टर में लगबग 9.26 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पश्वों को गवार खिलाने से उनमें तागत आती है तो धारू पश्वों की दूद देने की समता में वर्द्य होती है गवार से गोंद का निर्मान भी किया जाता है ग्वार्गम का प्योग अन्यक उत्पादों में होता है ग्वार्फली से स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दाल थासूप बनाने में भी क्या जाता है ग्रामिन चेतरों में यह एक काफी लोग पिडिया फसल है हेलो नमस्कार मेरे यूटूब चैनल में स्वागत है मेरे यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेकनिकल फार्मिंग है आज मैं आपको 67610 वराइटे की कुछ विशेष्टाओं के बारे मैं बताता हूँ 68610 वराइटे की बैदावार सबसे अच्छे होती है इस वराइटे की मांग सबसे ज़्यादा होती है यह वराइटे अर्याना वराजस्तान में सबसे ज़्यादा भुआई की जाती है एक अंकट के लिए 2-3 की बीज प्रियापते रहता है इसकी विजाए मद्द्रें वरालकी मिट्टी में की जा सकती है इसके एक पैकट के बीज की किमत 600 रुपए होती है इसकी पैदावार भी जबरदस्त होती है इस वराइटे में किसी भी प्रकार की कोई विमारी नहीं आती इसकी विजाई सिस्था ऐसी सिस्थेतरों में की जाती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट इंडियन टेकनिकल फार्मिंग को सब्सक्राइब करें धन्यावाद गवार की खेति करते समय हमें कुछ सावदानिया रखने रचिए नंबर एक गवार की खेति के लिए उप्यूकत समय हमें नंबर दो खेत का चुनाओ नंबर तीन मिट्टी की जांच नंबर च्यार पाने की जांच नंबर पांच गवार की खेति के लिए भूमी नंबर च्यार की खेति के लिए जलवाई हूँ नम्बर साथ खेत की त्यारी बराट फसल पत्ति या फसल चक्कर नम्बर नो बीज का चुनाओ बीज के उननत किसमे बीज का उपचार बीज की मात्रा नम्बर दस बिज्जाई या फसल की बुआई नम्बर ग्यारा फसल की बुआई थदा ऐसी से चेतरों में नम्बर बारा खर्पतवार की रोगताम, नंबर तेरा तिस दिन के बाद निराई या गुडाई, नंबर चौबदा तिस दिन बाद सिचाई, नंबर पंदा जल का परबंदन, नंबर शोड़ा कीट वा रोग का परबंदन, नंबर शोड़ा इंसेक्टिस साइड वे टोनिक का सप्रे, नंबर शता कटाई फिर कडाई फिर पंदारन, ये मुक्के सावदानी है जो में गौर की फचल में रखनी चाहिए, गौर की खेती के लिए उप्यूकत समय, गौर की खेती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है काले इन फचल की बुआई के लिए मई मेंने का परतम खोड़ा उप्यूकत समय है, जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं, देरी से बुआई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रुबाव पड़ता है वर्षा रितुक की फचल की बुआई के लिए जून वाज जुलाई उप्यूकत समय है, वर्षा दारी छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गौर की बुआई कर देने चाहिए बजार में बाजरा की बहुत सी वरायटिया अप्लूपद होती है, मई मईने में हम अगेत्ती वरायटी, वाजून जुलाई में हम पचेत्ती वरायटी, या फिर हम समय के अनुशार ही वरायटी का चुनाव करते हैं खेत का चुनाव, इसके बाद हम बाजरा की विजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में सर्सों की विजाई की थी, तो सर्सों के फनों को रोटो वर्टर की सायता से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्शों के फानों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाए फिर आप हैरो की साथा से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साथा से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की सायता से दो तीन बड़ जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो खेत को लेजर लेवलवर की साहता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें यापता जल जाता है कि ये मिट्टी में कौन-कौन से पौशकतों की कमी है वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्योकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहू, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, कन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टे की जांच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टे का पियेच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकौन सोपतिस्ट हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा ले अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम जादा हो सकता है और बीज अंकौन के समय यह एक समस्या बन जाता है अगर पाने का पीपे में एक जार से कम है तो यह ऐसे भी परकागी फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बेजगांग कूण 100% हो जाता है अगर पाने का पीपे में एक जार से जाजा हता है तो इसमें बेजगांग कूण सही तरीके से नहीं हो पाता है इसलिए पाने की जां खेत की त्यारी हुए गुबर की खाथ, अगर आप खेत में गुबर की खाथ का इस्तिमाल करते हैं, तो आठ से दस टोली एक अंकट के लिए प्रियापत रहती है, गुबर की खाथ जमिन में अच्छी तरह भी खेकर जमिन को सुम्तल कर देना चाहिए, जिसका प्येच मान जुलाई जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए, इसके उपरांत एक कर्टिविटर से जुताई प्रियापत रहता है, जिसमें मर्दा नमी संक्सित रहे, जुलाई जुन के दिवतियों पकवाडे में ही करने चाहिए, इस प्रकार त्यार खेत में कर्पतवार कम पनपते ह गवार फसल के लिए जलवायू, गवार एक सुका सहन करने वाली गरम जलवायू के फसल है, यह उन्च चेतरों में असानी से उगया जा सकती है, जहां पर ओसित वार्शिक वर्षा 30-40 cm तक होती हो, बिजों के अंकूर्ण वार जड़ों के विकास के लिए 25-300 cm के निचे त अबमान उप्यूकत होता है, गवार एक परकास से विदन से फसल है, अता इस फसल में फूल वय फलियों का निवान के वर्षा खरीब के मौसम में ही होता है, अता दिक बारिस वर्षांत वर्षांत वर्षांट को यह सैन नहीं कर पाती है, जिन छेतरों में अता दिक गरमी पड़ती है, पंतु सिचाई की सुविद्धा उपलब्ध है, वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है, सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है, गवार एक उसन कटे बंदिया फसल है, जो अठारा से तिस ड परकार की मिट्टी में उगाई जा सकती है, अच्छी जल निकास वाली मध्यम से भारी मिट्टी में फसल अच्छी तरह से बढ़ती है, यदि मिट्टी की सतह साड़े साथ से आठ की बीच है, तो फसल अच्छी तरह से विक्षित होती है, जिससे फसल की पैदावार में देशिया किसी भी तरह के पोद्दे के लिए भूमे में मुझूद पोशक्दत्यों के इसलुपियों किसे भूमे की बहुतिक और जविक सित्ति में संतुलब बनाया रखना होता है। लगातार फसल चकर अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परिशानियों से छुटकारा मिलता है। फसल चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमे में से लगातार अच्छी फसल ले सकते हैं और इसके अपनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है। जबकि एक ही फसल को लगाता रुगानी से किसान भाईयों को फसल की कम उपज मिलती है और एक ही फसल को खेत में लगाता लगाने से मिट्टी में बीजनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके करण बूमी में विशेले गुण आ जाते है बूमी के अंदर विश सकती बनी रहती है फसल चकर के बनाने से बूमी में अमलिया और सारी गुण पोशक्तत्त और जविक पदार्तों की मातरा संतूलित रहती है फसल चकर के बनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीजनित रोग नहीं लगती है इसके बनाने से फसलों में पैदावार अधिक मा प्रशाइनिक उरुक कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते हैं जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोग भी कापी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़य से किसान भायों दोरा रसानिक दोयां पर क्या जाना वाला कर्ची भी कम हो जाता है फसल चक्र के दोरान फली वाली फसलों के बहुने पर खेत में नाइट्रोजन की पूर्टी बनी रहती है फसल चक्र अपनाने से खेत में करपतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चक्र करके दोरान अधिक गुड़ाय वाले फसलों को बहुने पर खेत मे नहीं उगाना चीए जिन फसलों की जड़े अधिक गराई में जाते है उन फसलों के बाद जिन फसलों की जड़े कम गराई में जाते है उन्हें उगाना चीए अना आज फसलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फसल को जुरूर उगाना चीए दिक आप सकता हती है उन्हें उगाना चीए इस परकार हमें फसल चकर अपनाना चीए भीज का चुनाओ हमें एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता है जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो चो जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो और उसका भाव भी अच्छा हो क्योंकि एक बड़ी एक वालिटी का बीजी हमें का अच्छा उतपादन और मुनाफ़ा दे सकता है बीज्श की 19 किसमें गोार की 19 किसमें बजार में गोार की 19 किसमें देखने को मिल जाती है अरे पिजली ओ तो उन्द किसमें IC 1318 M83 पुशा मौसमी अरे चारे के लिए उन्द किसमें ये मुख्यत उन्द किसमें उप्योग की जाती है अगर आप पाइदावार के लिए उन्द किसमों का ही चुनाप करना चीए अगर आप अरेज चारे के लिए उप्योग करते हो तो अरेज चारे वारी उन्नत किसमों का उप्योग करना चाहिए अगर आप फलियों के लिए उप्योग करते हो तो अरिफिलियों वाली उन्नत किसमों का चुनाओ करना चाहिए गवार के बीजों की मातरा वह बीज उप्चार यदि आप गवार की फसल दानों और अरिउपलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक अंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 किलो बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 किलो प्रियापत प्रियापत की जूर्ट होती है इसके लावा आप अरेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाहते हैं तो 16-17 किलो प्रियापत की जूर्ट होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उने कैप्टान या बावस्ट्रिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए ताकि विजोकार में फंपुद्ध या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्ध में जड़ों के दिक मातरा में गांट फायदा करने के लिए जवानू रोददक राइजोबियम उरुक से उप्चारित कर लेना चाहिए एक एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट वार जवानू रोददक की जूर्ट होती है सबसे पहले हम अफायार यानि सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उप्चारित करते हैं फंगिसाइड को उप्चार करने का मुख्या उद्शिया दिमक जैसी रोप्थाम के लिए किया जाता है और इंसेक्टिसाइड दुआउं से उप्चारित करने का मुख्या उद्शिया दिमक जैसी रोप्थाम के लिए किया जाता है और आज जोबियम कल्चर का उप्योग खे प्रेट में जुआनों की संक्या बढ़ जाई जिसे की एक अच्छी फ़सल पराप्त हो गौर फ़सल में खा देयों उरुवरक गौर दलानी फ़सल होने के का नाइट्रोजन की कुछा परती वात्तावरन की नाइट्रोजन को जोड़ों में उफसित पांटो और एक्तरत की ल जाल देनी चाहिए इसके तरित गौर की विजाई को बढ़ाई से पहले राइजुबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वीवर डाइसोग्राम गुड के गोल में 15 किलोग्राम भी उचको पचारित कर चाहा में सुका कर बोना लाब दयाक रहता है खेत की त्या में प्युड वार के लिए गोर की वहहाय हमेशा पंक्तियों में करे वहाय हमेशा पंक्तिउं में करे कूडों में पोदों की जुडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग्रित होता है जिससे पैदावार अधिक मलती है और फसल की देखवाल करने में भी असानी रहती है गुवार के बुआई पंक्ति से पंक्ति की दूरी पंतारीस से पचास सेंटीमेटर था पोद्ध से प्रियापत मादरा में होसके अगर आपने नेरी चेतर में विजाय की है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खरपतवार नेंतर के लिए पैंडा में लिथियां 30% EC का पचास 500 मिलिमेटर को डाइस सो लेटर पानी में मिला कर इसका चुटकाओ कर दे जिससे की केद म खरपतवार नहीं होगे खरपतवार नियांतर गवार की फसलों को खरपतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समयने फसल बवाई के 15 से 20 दिन बाद की तरह के खरपतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वा दूब गास परूँक है गवार की समय समय पर निराई गुडाई करके खरपतवारों को निकालता रहना चीए इससे पूद्ध की जोडों का विकास भी अच्छा हता है और जोडों में वायू संचार भी बढ़ता है दाने वाली भसल में वैसालीन एक के लोग परती एक्टेर की दरसे खेत में बुआई से तो तीस दिन बाद हम खेत किसी चाहिए कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पानी का बढ़ाव ज़्यादा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंदन करना चीए क्योंकि गौर की फशलों में ज़्यादा पानी की जूट नहीं होती है गौर की फशल में कीटव परबंदन दिमक फशल के पोदों की जड़ो को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बौई से पहले अंतिम जुताई के समय केत में क्यून पोस एक पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर 20-25 किलो परती एक्टेर की दर से बूमी में मिलानी चीए बौने के समय बीज को कल लौरिफाइस केटनासक की दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीज की दर से पचार कर बोना चीए नंबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फचल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रश्चुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतन के लिए ट्र मातरा को पानी में गोल बनाकर परती एक्टर की दर से चुटकाओ करना चीए वैक्ट्रियर बलाइट या गवार की बहुत आनिकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस मिमारी के नियंतन है तो रोग रोधी किस्मों का उगाना चीए बिज को दो ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बीज की दर से उपचारी करकर बोना चीए छाचिया इस रोग के कांड पोद्य के उपर स्पेद रंगे पा गलन यह बिमारी भूमी में पैदा हुई फुंपुंद के कांड फैलती है इस बिमारी के कांड पोद्य अचानक मर जाते है इस बिमारी की रोग भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वारों फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी करने के लिए हम 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 स्प्रेक करने चाहिए चिपवाय रहतेला की रोग थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का आसा टाप जैसी दुआए यहों का छिटकाओ करना चाहिए अन्य केटवाय रोग की रोग थाम के लिए आप अपन कि बूब में शुपा लेना चीए इसके बाद हमें इसकी कटाई कर लेने चीए कटाई करने के बाद हमें इस पसबका बंढान कर देना चीए अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो इस उडियो को ज्यादा लाइक शेयर और इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को स्ब् झाल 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 झाल